हेलो एवरीवन, मैं आपका होस्ट और दोस्त Akash all India Students Community में आप सभी का स्वागत करता हूँ। गाइस, आज का हमारा जो test है hindi में, यह test रिलेटेड है मुहावरों से, मुहावरे और लोकोक्तियाँ। एक ऐसा टॉपिक जिस पर आप ज्यादा मेहनत नहीं करेंगे तो भी आप पूरे में से पूरे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। इस test के अंदर 28 क्वेश्चन होंगे और आपके एग्जाम के अंदर आएँगे दो क्वेश्चंस, और उन दो क्वेश्चन में अगर आपने अपनी थोड़ी सी भी कॉमन सेंस यूज की तो आपके चार नंबर पक्के हैं, कहीं नहीं गए। तो आप समझ सकते हैं चार नंबर के मुहावरे और लोकोक्तियाँ से क्वेश्चन आएँगे, दो क्वेश्चन आएँगे, एक क्वेश्चन दो मार्क्स का होगा, आप सभी को पता होगा। तो थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज करिएगा, चार नंबर फ्री के हैं, ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिर्फ थोड़ा कॉमन सेंस, दिमाग खुला हुआ रखिएगा। साथ के साथ एक बार एक आध घंटा एग्जाम से पहले थोड़े से सौ दो सौ मुहावरे और लोकोक्तियाँ देख लेना, जो कि मैं आपको पहले भी प्रोवाइड करा चुका हूं और अट्ठाईस आज लेके आया हूं। एनसीईआरटी के वन ऑफ द बेस्ट मुहावरे हैं ये, जो क्योंकि एग्जाम आपका जो सेट होता है कहीं ना कहीं एनसीईआरटी बेस ही होता है, तो उसी से रिलेटेड मैं कुछ मुहावरे एनसीईआरटी बुक से निकाल कर ले आया हूं। चलो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। कान का कच्चा होना मुहावरे का क्या अर्थ है? आपके पास तीन सेकंड होगी जवाब देने के लिए, फटाफट जवाब देते हुए चलिएगा। तो हमारा इसका जो सही जवाब होगा वो होगा डी, सुनी सुनाई पर, सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करना। तो कान के कच्चा होने का अर्थ है सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। घुटने टेकना मुहावरे का क्या अर्थ है? घुटने टेकना मुहावरे का क्या अर्थ है? जवाब दीजिए। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। घुटने टेकना ऑप्शन आप लोगों के सामने, हार मान लेना, घुटने में दर्द होना, विजय प्राप्त करना या दुखी होना। नहीं, तो घुटने टेकना का अर्थ है, अर्थ है हार मान लेना। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा इसका ए। आपसे दो मिनट और चाहता हूं, आपसे बात करनी है, फिर उसके बाद कंटिन्यू करते हैं। माफी चाहता हूं उसके लिए, लेकिन आपके लिए थोड़ी सी जरूरी है। काफी बच्चे बोलते हैं कि सर आप वीडियो ना लाइव लेके आया करो। देखो यार, लाइव लाने का से इस टाइम पे कोई अर्थ नहीं बनता है। अभी ये अट्ठाईस क्वेश्चन मैं दो मिनट ले रहा हूं, आप लोगों के माफ करिएगा। ये अट्ठाईस क्वेश्चन मुझे पता है, अगर मैं ऑफलाइन आपको एक क्लास दे रहा हूं और इन अट्ठाईस क्वेश्चन का test मैं आपको विद इन बारह से तेरह मिनट में ये अट्ठाईस क्वेश्चन आपको करा के निकल जाऊंगा, जिसमें आप अपना पूरा test कंप्लीट कर लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर इसी क्लास को मैं लाइव लेके आऊं या फिर आप दूसरे चैनल्स की अगर लाइव क्लास देखते होंगे तो आपको मालूम होगा अट्ठाईस से तीस क्वेश्चन कहीं ना कहीं तीस से चालीस मिनट जरूर लेंगे। आपको पता होगा, अगर आप लाइव क्लास लेते हैं तो आपको पता होगा। मैंने देखा है ये सारी चीजें, क्योंकि जब मैं ऑफलाइन test प्रोवाइड कराता था gk के, वही चालीस क्वेश्चन मैं विद इन मतलब बीस मिनट से पहले खत्म कर देता था। अब मैं लाइव क्लास लेता हूं gk करंट अफेयर्स की और वही क्वेश्चन लगभग तीस से चालीस मिनट तक चले जाते हैं। टाइम वही लगता है, बस फर्क क्या होता है, काफी बच्चे नाम लेने के लिए बोलते हैं, अगर नाम भी ना ले तब भी तीस से चालीस, क्योंकि वेट होती है कमेंट्स की कि आप जवाब करेंगे। यहां पर आपको ऑफलाइन कमेंट करने हैं, साथ के साथ जवाब देते हुए चलने का। तो और ये वो क्रूशियल टाइम है जहां पर आपको अपना टाइम बचाना है ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि अगर आपने यहां दस मिनट लगाई, उसके बाद आप जो दस मिनट इसी वीडियो में और लगाने वाले थे, उस दस मिनट रे-, रेस्ट करके अगले अगली चीज पढ़ने के लिए तैयार हो सकते हैं, कुछ नया पढ़ सकते हैं। तो मेरा मानना यह है कि जब लास्ट के छह सात दिन बचे हो, नौ से दस दिन एग्जाम के बचे हो, तब लाइव क्लास पे टाइम वेस्ट करना, क्योंकि इस टाइम पे बोला जाता है, आप लोगों ने सुना होगा, सेल्फ स्टडी। सेल्फ स्टडी, आप जितना आप ज्यादा खुद पढ़ेंगे वो ज्यादा बेटर होगा आप लोगों के लिए, ना कि किसी दूसरे से, क्योंकि मेहनत अब आपको अपने ऊपर करनी है, कोई दूसरा आपके ऊपर करेगा वो ज्यादा इतनी बेनिफिट नहीं होगी, क्योंकि आपको अपनी कमजोरियां मालूम हो चुकी है। तो माफी चाहता हूं, मैं ये लेक्चर दे रहा हूं, काफी बच्चे बोल रहे हैं हमारा टाइम खराब कर रहे हैं, लेकिन ये दो मिनट आपका टाइम बचा सकते हैं। बाकी आपकी, अ, समझदारी है, सबकी अपनी सोच है, तो उसी हिसाब से आप प्रिपरेशन करिएगा। लेकिन मेरा मानना है अब खुद मेहनत करो, ना कि दूसरे के भरोसे के बैठना नहीं है। आपको पता होना चाहिए क्या पढ़ना है। आज hindi का आप लोगों के लिए एक ब्लूप्रिंट तैयार किया है, वो बता दूंगा दो बजे तक कि कौन किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आएंगे, जिससे कि आप अच्छे से प्रिपरेशन कर सके। किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आएंगे उसका एक ब्लूप्रिंट लेकर आया हूं, ताकि आप hindi में अच्छा स्कोर कर सके। रीजनिंग आपके लिए स्कोरेबल होगी, तीन बजे रोज लाइव क्लास होती है हमारी रीजनिंग की। मुझे पक्का पता है अगर आपके पचास क्वेश्चन आते हैं, पिछली बार पचास से पचपन क्वेश्चन रीजनिंग से थे, तो आप फिफ्टी प्लस जरूर करेंगे अगर पचपन आते हैं, क्योंकि इतनी अच्छे से हम रीजनिंग की रोज तैयारी कर रहे हैं, उसी बेस पर तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, मैथ्स, मैथ्स के ज्यादा क्वेश्चन नहीं थे, पंद्रह से बीस क्वेश्चन थे, और पंद्रह से बीस में कुछ प्लस माइनस वाले भी हो गए, जो बेसिक्स क्वेश्चन हो गए उसमें आप आराम से पंद्रह में से सात से आठ कहीं नहीं जाएंगे। तो ये कुछ चीजें हैं जो मैंने आपके लिए तैयार किया है, पूरा बताऊंगा। आप test कंटिन्यू करते हैं, माफी चाहता हूं थोड़ा सा टाइम लिया। नीम हकीम खतरा जान, नीम हकीम खतरा जान का क्या अर्थ है? फटाफट कमेंट करके बताइए इसका सही अर्थ क्या होगा, क्या होगा इस मुहावरे का अर्थ। तो हमारा इसका जो सही जवाब होता है वो होता है, आपने ऑप्शन पढ़ लिए होंगे, तो करेक्ट आंसर होगा अल्पज्ञानी हानिकारक होता है। अल्पज्ञानी, अल्पज्ञानी जिसे कम नॉलेज होती है वो हमेशा हानिकारक है, या तो नॉलेज पूरी हो या ना हो। जिसे कम नॉलेज होती है, किसी की सुनी सुनाई बातें करें, वो क्या होता है, अल्पज्ञानी होता है, और वो हमारे लिए दूसरों के लिए क्या होता है, हानिकारक होता है। तो करेक्ट आंसर होगा नीम हकीम खतरा जान, अल्पज्ञान हानिकारक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडे सेना मुहावरे का क्या अर्थ है? अंडे सेने का क्या अर्थ है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, घर में बेकार बैठना, स्वार्थ सिद्ध करना, स्वावलंबी होना, या डी मुर्गी का चूजों के ऊपर बैठना। जवाब दीजिए क्या होगा इसका सही जवाब। तो हमारा इसका जो सही जवाब है अंडे सेना का अर्थ है, काफी बच्चे बोलते हैं घर में बैठे बैठे क्या अंडे से रहा है तू, ठीक है, तो मतलब घर में बेकार बैठना, जिसके पास कोई काम धंधा ना हो, घर में खाली बैठा हो, कोई रोजगार ना हो, उसे बोलते हैं अंडे सेना, घर में बेकार बैठना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, आसमान से बातें करना का क्या अर्थ है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, आसमान से बातें करना, तो हमारा इसका जो सही जवाब होगा वो होगा बहुत परिश्रम करना नहीं, पागल हो जाना बिल्कुल नहीं, बहुत ऊंचा नहीं, बहुत तेज दौड़ना। जब बोलते हैं ना आ, कोई चीज दौड़ रहा है, कोई बच्चा दौड़ रहा है कि ये तो आसमान से बातें कर रहा है, मतलब बहुत तेज दौड़ रहा है, ठीक है, आसमान से बातें करना। मिल्खा सिंह दौड़ते हुए आसमान से बातें करते थे, मिल्खा सिंह आसमान से ऐसे दौड़े कि जैसे आसमान से बातें कर रहे हो, ठीक है, मिल्खा सिंह ऐसे दौड़े कि जैसे आसमान से बातें कर रहे हो, मतलब बहुत तेज दौड़ रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ईमान बेचना का क्या अर्थ है? ऑप्शन आप लोगों के सामने है, जवाब दीजिए क्या होगा इसका सही जवाब। तीन सेकंड आप लोगों के पास है। तो हमारा इसका जो सही जवाब होगा वो होगा ईमान बेचना, अपने कर्तव्य से हट जाना। इसका अर्थ धोखा देना नहीं होगा। ईमान बेचना का मतलब धोखा नहीं होना कि आपको जो काम दिया गया था, आपको जो ड्यूटी दी गई थी, आप उस, आपने उससे पल्ला झाड़ लिया, आप उस कर्तव्य से हट गए। तो ईमान बेचना अपना कर्तव्य से हट जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीधे मुंह बात ना करना। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है। सीधे मुंह बात ना करना, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? सीधे मुंह बात ना करना। जब किसी के पास बहुत ज्यादा पैसा आ जाता है वो सीधे मुंह बात नहीं करता, तो उसके अंदर क्या आ जाता है? घमंड, एरोगेंस। तो करेक्ट आंसर होगा ए, घमंड करना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? घमंड करना। Next question, question number eight, ठनठन गोपाल का क्या अर्थ है? ठनठन गोपाल, चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, आपने देख लिए होंगे। इसका सही जवाब बताइए, ठनठन गोपाल। तो ठनठन गोपाल वह व्यक्ति ठनठन गोपाल होगा, उसके पास कुछ नहीं तो ठनठन गोपाल है, उसके पास कुछ नहीं है वो तो ठनठन गोपाल है, मतलब कंगाल है। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा इसका डी, कंगाल। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, गाल बजाना का क्या अर्थ है? गाली देना, पिटाई करना, डींग हाँकना या क्रोधित होना। जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का क्या होगा? गाल बजाना। गाल बजाना का अर्थ है डींग हाँकना, बहुत बड़ी बड़ी बातें करना, उसे बोलते हैं गाल बजाना। तो करेक्ट आंसर होगा हमारा इसका सी, डींग हाँकना। क्वेश्चन नंबर टेंथ, आंखें बिछाना का क्या अर्थ है? जवाब दीजिए क्या होगा इसका सही जवाब। चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, आंखें बिछाना, मैं उसके लिए आंखें बिछाए हुए बैठा हूं, ये सारी चीजें, मतलब किसी की प्रतीक्षा करना, वेट करना। तो करेक्ट आंसर होगा डी, प्रतीक्षा करना। क्वेश्चन नंबर इलेवन, घाट घाट का पानी पीने का क्या अर्थ है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, फटाफट जवाब दीजिए क्या होगा इसका सही जवाब। घाट घाट का पानी पीना, बहुत यात्रा करना, रोजगार के नए नए अवसर तलाश करना, बहुत लोगों से मित्रता करना, या फिर बहुत अनुभवी होना। बताइए क्या क्या होगा। घाट घाट कर पानी पीना, तो हमारा इसका जो, जो जवाब होगा कि उसने घाट घाट का पानी पिया है, मतलब उसे बहुत अनुभव हो चुका है। तो करेक्ट आंसर होगा बहुत अनुभवी होना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? बहुत अनुभवी होना। बहुत यात्रा करना नहीं होगा, रोजगार के नए अवसर तलाश करना काफी बच्चों के बीच मन में भी आया होगा, लेकिन घाट घाट का पानी पीने से मतलब है कि उसे बहुत ज्यादा अपने लाइफ में एक्सपीरियंस हो चुका है, वो इतनी जगह पे काम कर चुका है कि उसे इतना ज्यादा एक्सपीरियंस अनुभव हो चुका है। तो करेक्ट आंसर होगा डी, बहुत अनुभव होना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ, भयभीत होने के लिए सही मुहावरा क्या है? भयभीत होने के लिए सही मुहावरा, कलेजा मुंह को आना, कलेजा धक धक करना, कलेजे पर पत्थर रखना, या डी अकड़ पर सांप लेटना। आपको जवाब मिल चुका होगा, क्या है इसका सही जवाब? बिल्कुल कलेजा धक धक करना, B is the correct answer. भयभूत होना, भयभीत होना, जब आपने देखा होगा जब डर लगता है तो धड़कन बढ़ जाती है ना, धक धक धक, तो करेक्ट आंसर क्या होगा? कलेजा धक धक करना। I hope आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा, पसंद आ रहा है तो एक बार लाइक कर दो और बताओ वीडियो लग कैसा। यहां से एक या दो क्वेश्चन आपको, मुझे उम्मीद है यहां से जरूर मिल जाएगा एक या दो क्वेश्चन। पानी पीकर जात पूछना, पानी पीकर जात पूछना, इसका क्या अर्थ है? जवाब दीजिए।
तो हमारा इसका जो सही जवाब होगा वो होगा डी, काम निकलने के बाद सोचना। पानी पीकर जात पूछना लोकोक्ति है ये। पानी पीकर जात पूछना, इसका अर्थ होता है काम निकलने के बाद सोचना। पहले तो पानी पी लिया भाई, कुछ नहीं सोचा, उसके बाद पूछ रहे कि आपकी जात क्या है। तो ये काम होता है कि पहले तो अपना काम निकलवा लिया और उसके बाद सोचना, ठीक है, काम निकलने के बाद सोचना, ये है इसका करेक्ट आंसर। नौ दो ग्यारह होना का अर्थ बताइए। निशाने बन जाना, धोखे में पड़ाना, रफू चक्कर होना या फिर मिलकर कार्य करना। जवाब दीजिए क्या होगा इसका सही जवाब। तो नौ दो ग्यारह का अर्थ होता है भाग जाना, रफू चक्कर हो जाना, सभी को पता होगा। करेक्ट आंसर होगा सी। मधु जहर का घूंट पीकर रह गई, इसके, इस मुहावरे का अर्थ क्या होगा? जहर का घूंट पीना, जहर का घूंट पीना मतलब किसी को अपमानित होना, किसी का अपमानित होना, किसी को अपनो अपमानित करना। क्या ये होगा? बिल्कुल नहीं होगा। व्यंग सहना, बिल्कुल नहीं। कड़वी दवा पीना, नहीं। जहर का घूंट पीने का मतलब है क्रोध को, अपने गुस्से को कंट्रोल करना, कि अपने कंट्रोल, अपने गुस्से को उसने कंट्रोल या क्रोध को नियंत्रण में करना। तो यहां जो मुहावरे का अर्थ है वो है क्रोध को नियंत्रण में करना। तो हमारा फिफ्टीन का करेक्ट आंसर होगा डी। छक्के छुड़ाना, छक्के छुड़ाना का क्या अर्थ है? करारी मात देना, परेशान करना, घायल करना या क्रिकेट के खेल का एक नियम छक्के मारना। जवाब दीजिए। तो छक्के छुड़ाना का मतलब है किसी को बहुत बुरी तरीके से हराना। तो करेक्ट आंसर होगा ए। लाल पीला होना, लाल पीला रंग बदलना, तेवर बदलना, मुद्राएं बनाना या क्रोध करना। बताइए लाल पीला होना। तो लाल पीला होने का अर्थ होता है बहुत ज्यादा गुस्सा करना, क्रोध करना। तो करेक्ट आंसर होगा डी, क्रोध करना। नेक्स्ट क्वेश्चन पर, विहंगम दृष्टि का क्या अर्थ है? विहंगम दृष्टि, तो विहंगम दृष्टि होती है सम्यक दृष्टि। करेक्ट आंसर होगा बी, सम्यक दृष्टि। क्वेश्चन नंबर 19, चिकना घड़ा का क्या अर्थ है? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने है, जवाब दीजिए। चिकना घड़ा, घड़े का चिकना होना, घड़ा सुंदर होना, घड़ा मजबूत होना या सी निर्लज होना। चिकने घड़े का अर्थ होता है निर्लज होना, निर्लज होना। क्वेश्चन नंबर 20, अधजल गगरी छलकत जाए का क्या अर्थ है? संभल कर ना चलना, अत्यधिक बोलना, अपनी छोटी सी बात की प्रशंसा करना, अल्पज्ञ द्वारा गर्व प्रदर्शन। अधकल गगरी छलकत जाए। I hope सभी को जवाब मिल चुका होगा। जिसे ज्ञान तो पूरा नहीं होता लेकिन वो फिर भी अपनी बहुत प्रशंसा करे तो वो होता है अल्पज्ञ द्वारा गर्व प्रदर्शन। जैसे small knowledge is very dangerous thing, छोटा मतलब जिसे जानकारी ना हो उतनी चीजों की लेकिन फिर भी वो हाँक रहा है कि मैं ये कर सकता हूं, मैं वो कर सकता हूं, मेरे पास ये, तो ये होता है अल्पज्ञ होना। अधगल गगरी छलकत जाए, जिसे ज्ञान तो बहुत कम है लेकिन वो प्रदर्शन बहुत ज्यादा कर रहा है, वो हमारे लिए भी नुकसानदेह हो सकता है और आपके लिए भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, खोदा पहाड़ निकली चुहिया लोकोक्ति का क्या अर्थ होगा? जवाब दीजिए। खोदा पहाड़ निकली चुहिया, तो इसका अर्थ क्या होगा?
काम तो बहुत ज्यादा कर लिया, परिश्रम बहुत ज्यादा किया, लेकिन उसका फल क्या मिला? बहुत कम। तो करेक्ट आंसर आपको मिल गया होगा, हमारा इसका सही जवाब होगा सी, परिश्रम अधिक और फल कम। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, एक अनार सौ बीमार का क्या अर्थ है? जवाब दीजिए, क्या होगा इसका सही जवाब? एक अनार और सौ बीमार का अर्थ है किसी वस्तु की मात्रा कम किंतु मांग अधिक। तो करेक्ट आंसर होगा एक अनार सौ बीमार। चीज तो एक है लेकिन चाहने वाले उसके बहुत ज्यादा है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? किसी वस्तु की मात्रा तो बहुत कम है लेकिन उसकी मांग बहुत ज्यादा अधिक है, तब हम यूज करते हैं एक अनार सौ बीमार। नेक्स्ट क्वेश्चन, खरबूजे को देख खरबूजा रंग बदलता है, इसका क्या अर्थ होगा इस लोकोक्ति का? खरबूजे को प्रयत्न ज्यादा पर लाभ थोड़ा, किए का फल भोगना, कपटपूर्ण व्यवहार, संगति का प्रभाव अवश्य पड़ता है। तो खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है, इसका अर्थ होता है संगति का प्रभाव। अगर आप पढ़ने उठने वालों के बीच में रहेंगे तो कहीं ना कहीं दो चार दिन बाद आपके मन में भी पढ़ने की लालसा जगेगी। अगर आप बेकार ऐसे ही निठल्लों के बीच में घूमते रहेंगे तो आप भी ऐसे ही हो जाएंगे, आपको भी कहीं ना कहीं आपके अंदर, आप जिस ग्रुप में रहते हैं, जैसे ग्रुप में पढ़ने वालों के बीच में तो आपकी नॉलेज बढ़ेगी, खेलने कूदने वालों के बीच में तो आपका दिमाग हमेशा खेलने में चलेगा कि यार आज उसने अच्छा स्कोर किया, मैंने अच्छा स्कोर नहीं किया। आप और किसी ग्रुप में रहेंगे तो आपका दिमाग वैसे ही काम करता है जिस पर, जिस प्रकार से आप ग्रुप में रहते हैं। तो इसलिए बोला जाता है अगर आपको पढ़ना है तो दो चार ग्रुप का, दो चार बंदे आपके ग्रुप में ऐसे हो जो पढ़ने में बहुत इंटरेस्टेड हो, तभी आपके अंदर भी पढ़ने की लालसा उठेगी। तो खरबूजे को देख खरबूजा रंग बदलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोयले की दलाली में हाथ काले का क्या अर्थ है? कोयले की दलाली में हाथ काले, बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 24 आपके सामने ऑप्शन आप लोगों को पढ़े, बुरे काम से बुराई ही मिलेगी। कोयले की दलाली में हाथ काले मतलब बुरे काम से आपको बुराई ही मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, कहां राजा भोज कहां गंगू तेली का क्या अर्थ है? कहां राजा भोज कहां गंगू तेली, तो हमारा इसका जो सही जवाब होगा वो होगा दो असमान व्यक्तियों की तुलना। मतलब एक बहुत बड़ा, मतलब आप बोल सकते हैं एक बहुत नॉलेजेबल पर्सन है जिसे बहुत ज्ञान है, एक जिसे ज्ञान नहीं है, तो उनकी आपस में कोई तुलना नहीं हो सकती। एक खिलाड़ी है, एक पॉलिटिशियन है, क्या आप उनकी आपस में तुलना कर सकते हैं? नहीं। तो कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली, दो असमान व्यक्ति जिनका फील्ड अलग अलग है, उनकी आपस में तुलना करना, वो होता है कहाँ राजा भोज कहाँ गंगू तेली। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और एक ग्यारह होते हैं, एक और एक ग्यारह होते हैं, इसका क्या अर्थ है? भीड़ में बल है, संगठन में शक्ति है। बाकी ऑप्शन आप लोगों ने पढ़ लिए होंगे, बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। तो हमारा इसका जो सही जवाब होगा वो होगा एक और एक ग्यारह, एक और एक ग्यारह, एक और एक ग्यारह होते हैं। तो इसका अर्थ हुआ कि जब बहुत सारे लोग मिल जाते हैं तो उनमें क्या हो जाता है, संगठन में शक्ति होती है। एक और एक ग्यारह हो जाना क्या हो जाता है, भाग जाना, और एक और एक ग्यारह होते हैं मतलब संगठन में शक्ति। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, संगठन में शक्ति है। ठीक है, Next question, question number 27, जहां न पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि का क्या अर्थ है? जहां न पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि, तो इसका अर्थ है कवि द्वारा सीमा रहित कल्पना करना। कवि द्वारा सीमा रहित मतलब सब, सब कल्पनाओं को तोड़ते हुए कवि कल्पना करता है, अपनी पुस्तक लिखता है, अपनी कविता लिखता है कि घोड़े दौड़ रहे थे, आसमान में ये हो रहा था, तो जहां ना पहुंचे रवि वहां तक भी कवि की सोच, उसकी गहराई पहुंच जाती है। तो करेक्ट आंसर होगा कवि द्वारा सीमा रहित कल्पना करना, सीमाओं को तोड़ते हुए। Next question, question number 20 और आज का लास्ट क्वेश्चन। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा, बताइएगा वीडियो लगी कैसी। फिर नेक्स्ट test के अंदर हम तद्भव और तत्सम करेंगे। ये वीडियो से दो क्वेश्चन आपको सामने जरूर आएंगे, मुहावरे और लोकोक्तियों से दो क्वेश्चन आते हैं और कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन मुझे उम्मीद है यहीं से मिल जाएंगे। गंगा गए ग-, गंगादास, जमुना गए जमुना दास का अर्थ क्या है? ऑप्शन आप लोगों के सामने, जवाब दीजिए। गंगा गए गंगादास, जमुना गए जमुना दास, तो इसका अर्थ है अवसरवादी होना, अवसरवादी होना। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? बी। तो गाइज ये थे आज के हमारे 28 क्वेश्चन। आई होप आपने 26 प्लस स्कोर किया होगा, 26 या 26 प्लस। अगर जिन लोगों का स्कोर ये है वो, वो बेहतरीन है, पूरे स्कोर करेंगे, इस बात की गारंटी है। अगर जिनका नहीं है तो एक बार थोड़ा सा मेहनत करिए, आ, सिर्फ 100-200 पढ़ लीजिए। जैसे आप 100-200 आराम से मुहावरे और लोकोक्तियां पढ़ लेंगे तो कॉमन सेंस भी अच्छे से आपको चीजें समझ आने लगेगी और आप अच्छा स्कोर करेंगे। तो गाइज इस वीडियो के अंदर इतना ही, फिर मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ नई चीजें लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।